वो जो महादेव है जिसकी घर-घर में पूजा होती उत्तर भारत में जाएंगे तो आपको सुनाई पड़ेगी ये बात कि चंदा मामा सब के मामा शिव घर-घर के बाबा और दक्षिन भारत तो शिव की पूजा का प्रती खीरा है आप अगर इतिहास का पन्ना उल्टेंगे तो शिव के 84 सिद्धों का नाम पेरिय पुरानों में है यही तमिल लाडू के थिरु मुर्यर्थ है जिनकी किताबें आज भी हम लोग श्रद्धा से पढ़ते हैं मिलती कम हैं श्रद्धा से पढ़ते हैं उसी दक्षिन भारत में आपने श्रद्धा अपने श्रद्धा भारत में अपने श्रद्धा महोच्छा मायजित किया धन्न भाग आपके और थोड़ा थोड़ा मेना भी कि मैं भी आया जिस श्रिव की बात कहीं जा रही हैं वो भारत के इतिहास के सबसे पुराने देवता हैं महादेव श्रिव जितना भी नाम है श्रिव से जुड़ा हुआ वो भारत के इतिहास में सबसे पुराने देवता हैं उन से पुराना कोई डेवता नहीं है भगवती की भी कल्पना उसके बाद की है देवी की भी कल्पना शेव के बाद की ही है थोड़े बाद की जिस शिव की पूजा सदियों से कई हजार सालों से हमारे आपके घरों में हो रही है तभी नहीं हम लोग के बापा हैं इतने नजदीक हो गया हैं वो इतना नजदीकी सम्मंध हमारा आपका उनसे हो गया है उनके बारे में ये भी पहले से पता है, हम लोग कोई नई बात नहीं कह रहे हैं उनके बारे में ये भी सब को पता है कि वो गुरू है बिल्कुल सही बात है, जो ईश्वर होगा, वो गुरू होगा पूरी सिर्ष्टी जिसने बनाई वही सबसे बढ़ियां गुरु होगा इस पर तो बाहस की कोई बात ही नहीं हो सकती है तो कहा गया कि शिव गुरु भी हैं और इश्वर हैं इसलिए जगत के गुरु हैं और उन्होंने सिर्ष्टी बनाई इसलिए वह आदी गुरु हैं प्रारंब के स्टाटिंग विष्व गुरु हैं यह शब्द हमारे नहीं है किताबों के हैं हमने कहा कि जब यह गुरु है जब शिव ही गुरु है उससे बड़ा गुरु हो यह सकता इश्वर है वो इश्वर का नाम है वो शिव को महेश्वर भी कहा गया है तो जरह उनको अपना गुरु बना के दिखिए अपना अपना का मानी समस्ते मैं समझाओं बताइए आप लोग ने अपनी चपल कहा खोली और भाई हम नहीं गयाब करेंगे लेगि कहीं तो खोली होगी यहां तो पहन के मेरी तरह आए नहीं होगे काई कि मैं बिद्यार्थी भी था और पटने में गांधी मजान में भासन सुनने जाता था तो अपनी चपल ही खोल के उसी पर बैठ जाता था कि चुरावब हम बईठी है कर वहीं तो चुरुप कईसे अची निया बदाम खाता रहता था भासन सुनता रहता था जब पढ़ता था तब और यह करीब करीब यहां 600 लोग हैं मोर दन 600 मैं प्रशासन में रहा हूं भीड की गिंती आती है यह सारे लोग निकलेंगे और इनको अपनी चपल मिल जाएगी इतनी भीड में रखे हुए चपलों के धेर में हमको आपको अपनी चपल मिल जाती है क्यों मिल जाती है इसलिए कि मन समझता है कि वह मेरी चपल है मेरा जूता है मेरा घर है मेरा पैसा है मेरी गाड़ी है मेरी घड़ी है यह मेरा है यह मेरी माँ है यह मेरा बेटा है यह मेरे पिता है यह मेरा शब देखे कैसा खतरनाक होता है एक ही माबाप के दो बच्चे आप खिलावना खरीद के देते हैं इन लोगों को और देखिए कि तुरत तुरत मार हो जाएगी कि तुम हमरा खिलावना कहे ची लिया तुम हमरा खिलावना कहे चाभी दे दिया छोड़ो तुम जबकि दोनों बच्चे जानते हैं कि खरीदा तो मा ने है या पिता ने है खरीदा तो उन बच्चों ने नहीं है खरीद भी नहीं सकते वो ये है मैं, मेरा हमने कहा कि उस महादेव से अपना रिस्ता बनाओ, अपना ओन वैसे इस बात को जान लीजिए जो चीज सब की होती है वह किसी की अपनी नहीं होती जो सारजोनिक सत्ता या संपत्ती है वो कोई उसको अपना नहीं समझता ट्रेन को अपना समझते हैं बस को अपना समझते हैं प्लेटफार्म को अपना समझते हैं नहीं समझते हैं और इसलिए सरकार को नियम बनाने पड़ती, गंदा मत करिये, ये मत करिये, वो मत करिये, आपको अपने घर में कोई नियम नहीं बनाना है, वो अपने आप कर लीजिएगा, जो सबका होता है वो किसी का अपना जल्दी नहीं होता अमूमन नहीं होता एक कहानी सुना है सुनियेगा बड़ी अच्छी कहानी है सुनने लायक हरियाना में एक जिला है हमबाला हरियाना राज्य में एक जिला है हमबाला वहां मिलिटरी का केंट भी हैं अम बाला केंट भी जगह है बहुत साल पहले जब अंग्रेज थे यहां एक मुनिस्पल्टी का नगरपालिका का नंबरदार पहरे मुनिस्पल्टी में नंबरदार होता था जो साइकल पर जिक्से पर बैल गाड़ी पर नंबर ठोकवता था ठैक्स एक नंबरदार था किसी यकम से शहर से बहर गया अंबला से बढ़व कि जगह याई शहर पार करने में एक पहाडी नदी उसको मिलती थी तो पहाडी नदी है पानी तो रहता नहीं गर्मियों में पान पहाडी नदियों में पानी नहीं रहता, वो पार करके उस पार चलाएंगा, लोटते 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 उसको देर हो गई, और दिन में उस दिन बड़ी जोर से बारिश आई, आप लो हिंदी समझने हैं, अनेथा मैं बेकार बोल रहा हूं, हिंदी समझने हैं तो हाथ उठाई आई है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ, तो नंबरदार जब बाहर गया, पहाडी नदी को तो पार कर गया वो, सही घटना आई है, पार कर गया, वर्दी में था, पहले नंबरदार लोग वर्दी में रहता थे, मेरे फादर आपसा थे, हम बच्चे थे, तो आते थ कि नंबरदार लोग अरे हैट वो यहां तक का पैंट एक दम अंग्रेजी नुआ ड्रेस तो वो मुझ को याद कि शाम को नंबरदार जब लौटा शहर की ओर तो बारिश होने के चलते पहाडी नदी में बहुत पानी आ गया था पहाडी नदियों में नाव नहीं रहती है क्योंकि कितने दिन नाव चलेगी अभी पानी आया दिस गंटे बाइस घंटे के बाद फेर खतम अब हो गई थी शाम होने वाली थी राट और उस समय की आबादी इस तरह की तो थी नहीं दूर दूर तक कोई मकान नहीं जंगल जंगलाथ आदमी नहीं अब वो नदी के किनारे खड़ा है और सोच रहा है कि मैं शहर में जाओं कैसे अब तो लोटूंगा भी तो छो साथ मील दूर हमको जाना होगा तब बस्ती मिलेगी वो चुपचाप खड़ा था वो चुपचाप खड़ा था इतने में एक सादू वहां खड़ा था पहले से सादू ने उस नंबरदार से पूछा क्या बात है सादू ने उस नगरपाली का के नंबरदार से पूछा क्या बात है नंबरदार बोला जो हुआ था कि नदी हम कैसे पार करें रात हो रही है यहां तो रहने की भी कोई जगा नहीं है हम क्या करें हमको शहर जाना है साधू ने कहा दोनों हाथ ऐसे करो अंजली बनाओ दोनों हाथ ऐसे करो नमबरदार ने ऐसे कर दिये दोनों हाथ साधू को अच्छा लगा कि इस साल वर्दी वाला मेरे कहने से हाथ उपर कर लिया खुश हो गया हूँ साधू ने कहा कि दोनों हाथ आइसे करो नंबरदार में क्या करता हूँ फस गया था दोनों हाथ उसने ऐसे किये साधु आया बालू और पानी तो बरिशुई थी भींगे बालू से एक हाथ पर शी लिख दिया तलावे शोहर सिकार शी और दूसरे तरहती पर वह लिख दिया और कहा जोड़ो पढ़ो क्या लिखा है नंबरदार ने पढ़ा शीव शी लिखा था इसको वह लिखा था जोड़ दिया तो नंबरदार ने पढ़ा शीव शादू ने कहा इसको देखते वह नदी पार कर जाओ नंबरदार ने एक पाउँ नदी में डाले पाउँ धसा ही नहीं पानी में चलता गया चलता गया नदी का पार्ट लंबा था अब लगभग किनारा आचुका था उस पार का अब उस सोच रहा है नंबरदार कि वही शिवन घ्यान से सुनियेगा वही शिवन है जिसको चार बजे सुबह माहा के पूजा करती है मंदिर में जाके गाउँ का लोग भी तो वही पूजा करता है वही न महादेव है जो सार सार गाउँ गाउँ में पूजा जाता है बस एतना हुआ कि डूबने लगा जब इतने पानी में धूब गया तब उचिलना है साधू देख रहा था गाली देखे साधू ने कहा कि रे अपने शिव को छोड मेरे शिव को देख सुन रहे हैं यह पंक्ती साधू ने कहा रे अपने शिव को छोड काई तुम्हारा सिव तो सब का है हमरा सिव तो खली हमरा है साधू ने यही कहा इतना नहीं बोला हुए इतना ही कहा रे अपने शिव को छोड मेरे शिव को देख बालू पर हाथ पर कुछ लिखा था यह नहीं बालू था ऐसे करके उसने हाथ फिर ऐसे किए पिर ऐसे हाथ किए और पानी यह से बाहर आया और भार फिर पानी पथर हो गया उसके लिए निकल गया बताइए साधु ने क्यों कहा अपने शिव को छोड़ मेरे शिव को देख का है नंबरदान का शिव तो था माई का भी है बाबुजी का भी है गाउं का भी है शाहर का भी है दुनिया का भी है सब का लेकिन साधु का शिव क्या था साधु का दिल ढलकता था अपने शिव के लिए साधु का शिव उसका अपना शिव था उस शेयर नहीं कर सकता था मेरा शिव है तो मेरा शिव है मेरा महादेव है तो मेरा महादेव है आपका भी हो कोई दिक थम को नहीं है लेकिन मेरा जैसे मेरी चपल मेरी चपल है, मेरा खिलोना मेरा खिलोना है, मेरा बेटा मेरा बेटा है, मेरी माँ मेरी माँ है, मेरे पिता मेरे पिता है, हमने कहा उस श्रीव को अपना गुरू बनाओ, हे श्रीव आप मेरे गुरू है, मेरे गुरू बनाने से नहीं होगा, हे श्रीव आप आप मेरे गुरु हैं, मा योंव्ग गुरु मेरे गुरु हैं अप कि और इसलिए पहले सूत्र को आप द्यान से दें सूत्र क्या है इस जो आप लोग पुछते हैं तीनПрosure तीन गो सूत्र तीन गो सूत्र क्या है कुछ नहीं है अपने मन को शिव के साथ लगाए रखने का तीन को तरीका है और कुछ नहीं जब यान आए अपने मादेव को कहिए उस गुरु को याद करिये उस शिव को याद करिये वही शिव है वही गुरु है वही भगवान है वही माकाल है वही मुर्तुंजाय सब वही है मनी मन कहिए बॉलने से तो यहां से माउख खटा दीज़ आप ही ने सुनीगा अमरी बात मनी मन कहिए कि हे Shiv आप मेरे गुरु है जरा दिया नहीं करिए पहला सुत्र हो गया? दूसरी सुत्र में कहा कि दूसरों से जरा गप करिये चरचा करिये कि आपके Guru महादेव हैं उस आदमी के भी हो सकती तीसा में हम लोगों ने कहा कि जरह अपने गुरू को प्रणाम कर लिए न भाई साथ गुरू माने हैं तो प्रणाम करने में क्या है इसे पुरी दुनिया तो प्रणाम कर ही रही हम लोग ने कहा आप चाहे तो नमाशुवाय से अपने गुरू को प्रणाम करिये कर सकते हैं दोनों भूलाईएगा पहिल का तीसरा दोनों भूलिएगा मैं भूलता हूँ इसलिए कहता हूँ महादेव से द्या मांगिएगा इसको भूलिएगा जहां मस्ती आई, जहां पैसा आया, कि महादेव को याद करता है कस्ट आगा थब नहादेव का अधनी याद करता है, यादी नहीं करता है, मेरी इस्थिती है यह जब मेरा पिंसन आता है साथ़ जार रुपया बैंक से, उस दिन तो महादेव याद नहीं आते हैं 15-20 तारीक तक 0 जब चला आता है, तो महादेव पल पल याद आते हैं, देखियें, मैंने 40 साल से मैं बोल रहा हूं, जब अत्तर में मैंने शयू को गुरु मानना था, 40 साल से मैं बोल रहा हूं सब को बोलता हूं, कि सुबा उठिये, तो ज़रा महादेव को जो ही तस्वीर आ जब धारिख करिये, और मनी मन प्रणाम करके देया मांग लिजिए, क्या लगता है आपका, आपी का भला होगा, मादे का भला तो नहीं है, सब को बताता हूं, और धज क्या होगी तक ऑमने नहीं किया, कहें नहीं किया, दिखे, आदमी का मॉन कैसा होता है, निद खुलती ह सुबह सुबह रांची की बात बता रहा हूं यह जहां भी रहता हूं मेरत कोई घर है ही नहीं आवा रहा हूं घूमता रहता हूं जहां भी रहता हूं तो माथे के पास घंटी का स्विच रहता है घंटी का स्विच दापता हूं कहा के लिए कीचेन में घंटी बद जाए Rookáveis तोरा आजरा इसलिए हम लोगों ने कहा कि जिएरा गभ करिये ज्या मिल जाये बहुडे थे भाय जी सुनना हम महद्यो को गुरु माने हैं अभी मानीए जहां बोले की हम माने हैं कोई ने सुनेगा कि जहां बोले कि हम 20 रुपे मीटर कप्रा फपहिने, कोई नहीं सुनेगा, अजर आब भोल दीजिए कि कहा कप्रा खरीता है भाईजी, पांच रुपे लगता है, अब मनन सोचेगा, अब समय भले कुछ नहीं बोले हैं, मननन सोचेगा, सला यह गो गंजी खरीत के नहीं दिय हम रे टी सटु कहता है कि पांची रुपाय में दिल्ली में मिलता है शाला भारी हरामी है काय कि आदमी अपने से जुड़ा होता है आप से ने जुड़ातना हूँ उसको कहिएगा हम शीव को गुरु माने है तूदर चला जागा कहिएगा कि आपके भी हो सकते हैं तब सोचेगा कुछ फाइदा होदा है कायार कुछ बात है का अब सुरू हुआ तो चलिए एक चर्चा का दौर तो चला मन जो दुनिया में भटक रहा था कुछ दिर तो शिव की याद में गया और जिसकी याद बार बार आती रहे याद रखिएगा जिसकी याद बार बार आती रहे उससे मुहबबत होती है गर आप यूँ ही मुझसे मिलते रहे देखिए एक दिन प्यार गणों नहीं सुनता है अरे गाना भी तो बोला करो यार देखिए एक दिन प्यार हो जाएगा तो थीन सुत्र कुछ नहीं है, हमारे आपको मन को मन को शिव की याद में ले जाना है, अपने गुरु की याद में ले जाना है, और कुछ नहीं है, हमको कोई सिखाय थोड़ी है, हमको कोई बताय थोड़ी है, हमको किसी नहीं बताय कि शिव गुरु होते हैं, शिव को वाड़ी आदमी थे पड़ाईली का इस मतलब है नहीं था गलती साइपियस में आये डिप्टी कलेक्टर हो गया हूँ सब गलती से हुआ हम गलती से सीवोसी सी हूँ है यो जानलीजी एक बार असमसान में बईठे थे हम चाहु नाइंटीन सेवेंटी फॉर नॉवेंबर अज हम अज यहां गयते हमें वह दुखी हो गया था तरह तरह की साधना तरह तरह के दंदे तरह तरह के घोरी तरह के साधू बाप अबसा था मेरी पूस तो थी ही पैसे वाला था बाप पूसा में क्लास वान अबसा था तो पैसा था ही बाप के पास असमसान में बैठे बैठे हमने सोचा ध्यान से सुनियेगा भाई जी शिव सिसिता में कुछ करने को नहीं है कि वाले एक सोच है, एक विचार है, एक थौट है इट इस मेरे थौट मैंने सोचा कि बड़ी गुरु बना लिया, कोहीं कुछ मिलता होलता नहीं है बाद चलो आप भगवाने को गुरु बनाती है सोच रहे हैं, असमसान में तो कबड़ी खेलने के लिए पाटी रहती नहीं या खेले रहना मैं सोच रहा हूँ कि चलो आप भग्माने को गुरु बना लेते हैं अब किसी को नहीं बनाए हमने सुना था अपने पिता जी से कि भग्मान शुव को कहते हैं इस सुना था मको कोई मतला उतला उतला इसे नहीं था जैसे मेरे मन मेरा आत के दो बजे अंधेरे में ये ख्याल आया कि भग्मान को आप गुरु मानेंगे ये भी ख्याल साथ में आया कि श्रीव भग्मान है हम ने श्रीव को गुरु मान लिया एक मेरी आदत मैं अगर मान लूँगा किसी चीज को न तो पूरी दुनिया एक और मैं अकेले लडूँगा उससे भले मार जाओ जब मैंने सोच लिया कि शिव मेरे गुरु हैं अब से हम शिव को गुरु मानेंगे लाग तूफान आए लाग जन्जावात आए क्या-क्या मेरे साथ नहीं हुआ मैं खड़ा रहा कि मैंने शिव को गुरु माना है मेरे गुरु शिव हैं और आपको बताएं आप करके देखेगा कभी वो शिव हैं वो महादेव गुरु हैं सब कुछ है वो हम आप जूडते नहीं है जूडने की हमारी आपकी आदत नहीं है मन्शा नहीं है कुछ नहीं है उससे जूडने में महादेव कहता है कि तुम मुझको देवता समझते हो मैं तुमको मित्र समझता हूं इसलिए कहा है शिव के गण होते हैं गण मने आदमी संस्कित में गण शब्द कारत होता है आदमी गणतंत रिषी से बनाया है 26 जन्वरी तो मात्र मैंने सोचा था कि शिव को गुरू बनाऊंगा और कुछ नहीं जानता था जब एक जगा बदल के सरकार ने मुझको 82 में मैं स्टेट बना दिया एक जिले में तब लोगों से जब मैंने कहा उपी यसमसान के बच्पन के साथियों को कि शिव को गुरू है हमने कि शिव को गुरू माना है तब लोग बता है कि हमको पहले से मालूम है हमका मालूम है तो मानता का नहीं कि जब शिव कुरू है आपको मालूम है तो शिव से पनिये ना भाई श्कुल्वा मालूम है कि सब सो पढ़ी है तो पढ़ता का नहीं है ए यह मेरे परिणाव है और कुछ नहीं और उसी सोच को कि शिव मेरे गुरू है कायम रखने के लिए यह अपके तीन सूत्न है और कुछ नहीं है UK फिर शिव से जैसे जुञेंगे आप तब तो सब कुछ है तब तो बल्ले बल्ले तब का धिकत में चिजग से टूरा लिए मरेनि ज़ुरु को अुछ जन कर दूरा पादरे नहीं हमको सब थोड़ा बहुत ओर दूरा आ्रे मालूम है एक आदमी से हमने पूच्छा खिज़ुन को जानते हैं हैं हमका वो ठीतना जानते हैं थोड़ा बहुत जानियं है कोई जाने नहीं सकता है उसको उसादू होता पष्वियों कोई हो कोई गुरु हो शीव कितना जानियेगा जाने नहीं सकते आप उसका अन्ष जान सकते हैं पुर्न शीव को तो जानना नहीं सकते हैं हम का आप शीव को जानते हैं ठीक एक बात बता है, शीव आपको जानते हैं, हम उसे पूछा, शीव को आप जानते हैं, ठीक, शीव आपको जानते हैं, अरे उन तो पूरी दुनिया के मालिक हैं, तो जानने को जानते हैं, लेकिन व्यक्तिकत रूप से शीव आपको जानते हैं, एक आदमी ने हमको कहा कि हाँ, यहाँ शीव हमको जानते हैं, वो मेरी पोती है, जो पतली है, अभी इदर ही जाए, इसी ने कहा कि हाँ, शीव हमको बाबा जानते हैं, और कोई नहीं बोला, कहीं कि हमते नहीं किया कोई, हमने जब पूछा कि शीव को आप जानते हैं, कहाँ, शीव आपको जानते हैं, शीव के लोग के लोग कालेजा नहीं हुआ एक इसने कहा जो अभी वेद का रिचा सुना रही थी इसने कहा कि हाँ बाबा शीव को जानते हैं इतना भी साहस नहीं है कि हम आप कह पाएं कि हम शीव को जानते हैं सो जानते हैं शीव हम को जानते हैं इतना भी साहस नहीं है इतना भी इतनी दूरी है एक आदमी से यह हमने हाल में पूछा है आपके परिवार में कितने लोग हैं काजी चार आदमी कौन-कौन हम मेरी पतनी दो बच्चे हम का शीव को गुरु माने कि अटना दिन हो गया काजी पच्ची साल हो गया सर हम का शीव को कहते हैं कि शीव मेरे गुरु है आप परिवार में कहते हैं कि चारे आदमी है महादेव कहां चला जा रहे पांचन होगा शीव मेरे तुम हो तुमारी बीबी है दो बच्चे है तो पांचन हुआ चार कई से हुआ देखिए शियू कogy अपना मानते हों अपेमली आप अपिम लगए लेए के तरह बाहर कर दी है वैसे हarf ही शियुका नाम भी बुलहू इस भी बुलह महादेयु मंदिरों में भी बहुत मंदिन है जाका नाम है बुलह महादेव शेव को गरो मानिये आज माइये और उसको अपना गरो बनाईये जैसे आपका कंगन है जैसे आपकी घड़ी है जैसे आपका बेटा है आपका घर है आपकी चपल है चलिए बहुत चीज है चपल थूटला ही चपल एक दो आदमी इसमें जरूर होंगे जो आप सोच रहोंगे कि अब जन्वरी में तन खाह मिलेगी तब चपल खरीद लेंगे बड़ी तूट गया चाला बड़ी दिख करता है रोड़ी गोल में सठ जाता है तो अगर उचपल पहन के आया होगा और उसकी चपल कुकुर उठा लेगा है कुकुर मने बुष्टें है in Sanskrit में कुकुर मने कुट्या कुकुर संस्कुर्ट बढे कुकुर उठा लेगा मल यह चपल देखवो का कुट्या उसको ठाइबे करेगा आब उसका मन हो जाया का घोर देखे चपल से क्या अकरशन है कायेगा सालक नहीं महोचा में इस सशुरा काहला बुलाय था अपलना अफलना सलकाल बुला थे मेरा चपल गायब हो गया आज आपकी पांच दिन के बाद उचपल खरिदने माला है उसको फिक देगा देखिए ये आकरशन है अपनी चीजों के प्रति इंसान को आदमी को अरे उतना भी आकरशन सिव के प्रति पैदा कर लीजे न आस्मान फट जाएगा ध का ही न आस्मान प्रहम है आस्मान भ